हेलो फ्रेंड्स, masterkirasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हमने बनाया है एकदम super tasty and super healthy वाले uttpam. तो इसके लिए मैंने लिया है एक कप सूजी और एक कप oats और इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके हम बढ़िया से ग्राइंड कर लेंगे। इसका एकदम फाइन सा हमको पाउडर बना लेना है। और अब निकाल लिया इसको हमने बोल में और इसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर नहीं यूज़ किया है, सोडा यूज़ किया है एकदम से चुटकी भर के। और यहाँ डाल लिया मैंने दही और डाल दिया है पानी और इसका एकदम बढ़िया सा batter बना लिया है, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है। इसको हम थोड़ी देर छोड़ देंगे तो ये सूजी जो है ये थोड़ी फूल जाएगी। तो अगर आपको फिर इसकी कंसिस्टेंसी लगे कि थोड़ी सी थिक हो रही है तो आप थोड़ा और पानी मिला करके इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ ले लिया मैंने तवा, इसको ग्रीस कर लिया मैंने ऑयल लगा करके। और अब ये batter देखिए मैंने यहाँ पे स्प्रेड कर दिया है। तो बहुत ही हमको इसका पतला batter स्प्रेड नहीं करना है डोसा की तरह, क्योंकि फिर नहीं तो आपको इसको फ्लिप करने में प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे मैंने स्प्रेड कर दिया अपना batter और इसमें डाल दिया है मैंने एकदम बढ़िया से चॉप किया हुआ प्याज और डाल दिए हैं थोड़े से टमाटर, साथ में डाल दिया है थोड़ा सा स्वीट कॉर्न जो कि हर किसी को पसंद आता है और बच्चों को इस तरीके से आप बना के दे दें तो वो तो काफ़ी पसंद से खाएँगे इसको पिज़्ज़ा का फ्लेवर समझ करके। और यहाँ डाल दिया मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और साथ में डाल दिया धनिया की पत्ती। अब हम इसको थोड़ा-थोड़ा प्रेस कर लेंगे जिससे कि ये सब्जियाँ सारी चिपक जाएँ और ऑयल लगा के साइड से इसको कवर कर देंगे टू मिनट्स के लिए, जिससे कि ये uttpam हमारा बढ़िया से पक जाए। और इसको आपको बहुत ही आराम से फ्लिप करना है जिससे कि सब्जियाँ इधर-उधर बिल्कुल ना बिखरें और ये टूटे ना। और थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है मैंने फिर से और इसको एकदम बढ़िया सा खूब अच्छा वाला uttpam रेडी कर लिया है। यहाँ मैं बनाने जा रही हूँ एक सेकेंड uttpam जिसको कि मैंने थोड़ा सा मसाला वाला फ्लेवर दिया है। तो वही सेम प्रोसेस है, सारी सब्जियाँ डाल दी हैं मैंने और इसके ऊपर मैंने थोड़े से मसाले डाले हैं जिसमें मैंने डाला है ब्लैक पेपर एंड साथ में डाल दिया है थोड़ा सा जीरा पाउडर, ये भुना हुआ जीरा बिल्कुल नहीं है। यहाँ डाल दिया है थोड़ा सा काला नमक एंड चाट मसाला। आप चाहें तो इसके ऊपर शेजवान सॉस एंड चीज़ वगैरह भी डाल सकते हैं, बट मुझे ये बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना था। एंड सब्जियों को मैंने यहाँ बहुत अच्छे से प्रेस कर दिया है और इसको हम फ्लिप करेंगे बहुत ही आराम से और प्यार से। कुछ चीज़ें बहुत ही प्यार ढूंढती हैं तो ये uttpam हमारे उसी कैटेगरी में से आते हैं। तो इसको मैंने फ्लिप कर लिया है और ये हमारा एकदम बढ़िया वाला मसाले वाला uttpam तैयार हो चुका है। और इसको आप किसी भी टमाटर की चटनी के साथ खाएं, इमली की चटनी के साथ खाएं, धनिया की चटनी के साथ या फिर मूंगफली की चटनी के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगने वाला है, बहुत ही डिलीशियस एंड बहुत ही हेल्दी सा ये नाश्ता है जो कि बच्चों को, बूढ़े को, हर किसी को ये पसंद आने वाला है। आप बनाएं और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना। और ये इस वीकेंड बना के ज़रूर ट्राई करना। Thank you for watching.